hello friends, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। और आप सब कैसे हैं? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं जन्माष्टमी स्पेशल kele ka rayta. और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंड्स, साथ में हेल्दी भी होता है। और आप इसे कृष्ण जी को भी खिलाइए, लड्डू गोपाल को खिलाइए और ख़ुद भी खाइए, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पर दही, और दही को ग्राम में देखा जाए तो 500 ग्राम के करीब ये दही है। और साथ में लिया है कुछ dryfruits. तो फ्रेंड्स यहाँ पर dryfruits आप अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। मखाना लिया है हमने, काजू लिया है और इस तरह से आधे आधे पीसेस में कर लिया है। बादाम, चिरौंजी और किशमिश, तो आप अपने अकॉर्डिंग ही यूज़ करें। अब यहाँ पर हमने लिया है दो केले, और आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना हो इस हिसाब से केले भी रख सकते हैं। साथ में लिया है चीनी, यहाँ पर आप मिश्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमने एक पैन रख लिया है और पैन में डालेंगे एक चम्मच घी। और अब जो हमने काजू और मखाना लिया है बस उन्हीं दोनों को हम इसमें भूनेंगे। तो मखाना भी हम डाल देंगे इसमें और दो से ढाई मिनट ही हम भूनेंगे, उतने में ही ये भून करके तैयार हो जाएगा। तो अब इसको हम चलाते हुए भून लेंगे और गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है। भूनते हुए हमें डेढ़ से दो मिनट हो चुके हैं और ये भून करके रेडी हो चुका है। तो इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब यहाँ पर दही जो हमने ली थी उसे हम विस्कर की सहायता से इस तरह से फेंट लेंगे और साथ में हम इसमें ऐड कर देंगे चीनी। तो चीनी आप अपने मिठास के अकॉर्डिंग ही यूज़ करें फ्रेंड्स, और चीनी की जगह पे आप मिश्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम अपने मिठास के अनुसार ही चीनी ऐड करेंगे और अब इसे विस्कर की सहायता से अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अब इसे हमने अच्छी तरह से फेंट लिया है और आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का टेक्सचर हो गया है। और अब इसमें जो dryfruits हमने भून करके रखा था वो सारा dryfruits और किशमिश, चिरौंजी जो भी है सारा कुछ हम इसमें ऐड कर देंगे। बस जो हमने बादाम कट करके रखा था ना वो हमें ऐड नहीं करना है, उसका इस्तेमाल हम गार्निशिंग में करेंगे। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से दही में हम मिक्स कर लेंगे। और एक बार फ्रेंड्स बनाइए, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है और बहुत ही कम समय लगता है, बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाता है। अब इसे हमने कर लिया है अच्छी तरह से मिक्स। और अब जो kela हमने रखा था उसे हमने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है छील करके, और आप जैसा भी साइज़ चाहें वैसा कट करके इसमें ऐड कर सकते हैं। तो केले को हम इसमें ऐड कर देंगे और अब इसको भी हम इसके अंदर मिक्स कर लेंगे।
और इस तरह से बनाइए फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी तरीके से तैयार होगा और व्रत में आप इसे खा सकते हैं और एनर्जी से भरपूर होता है तो एनर्जी भी पा सकते हैं। तो अब हमने इसको अच्छी तरह से कर लिया है मिक्स। और अब आखिर में डालेंगे इसमें आधा चम्मच कुटी हुई हरी इलायची और इससे इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है फ्रेंड्स, तो आप ज़रूर ऐड करें और आपको पसंद हो तभी ऐड करें, वरना स्किप कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसे आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए। और सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स कि इसमें आप अपने अकॉर्डिंग चीज़ें कम या अधिक कर सकते हैं। तो ये पूरी तरह से हो गया है बनकर रेडी। और अब इसमें हम गार्निशिंग करेंगे जो कटे हुए बादाम हमने रखे थे उससे और कुछ पिस्ता के कतरन से, और इसे हमने सेफ्रॉन से भी गार्निश किया है फ्रेंड्स। तो ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो कर सकते हैं वरना स्किप भी कर सकते हैं। और सबसे आखिर में बारी आती है तुलसी के पत्ते की। तो इसके बिना श्री कृष्ण का जो भोग प्रसाद होता है वो अधूरा है, तो आप किसी भी प्रसाद में तुलसी का पत्ता ज़रूर शामिल करें और अपने लड्डू गोपाल को, कृष्ण गोपाल को खिलाइए और ख़ुद भी इसको खा करके एंजॉय कीजिए और एनर्जी भरपूर पाइए फ्रेंड्स। तो यदि आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।